नेक्स्ट बात करते हैं consequences of coalition politics in India. तो जब coalition politics का कल्चर डेवलप हो रहा है इंडिया में, तो इसके जो, जो प्रभाव पड़ेंगे, जो consequences होंगे, वो पॉजिटिव एंड निगेटिव दोनों होंगे। निगेटिव ज़्यादा है, लार्ज इन नंबर है, तो हम पहले निगेटिव डिस्कस करते हैं। तो ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट अनफॉर्चुनेट बात है, ये बहुत ही दुर्भाग्य का विषय है ना कि जो निगेटिव, जो coalition politics है कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है। जबकि जब जैसे हमने मेरिट्स में डिस्कस किया था कि कोलिशन कल्चर से क्या होता है, मल्टीपल एस्पेक्ट या मल्टीपल जो इंटरेस्ट होते हैं उनको एकोमोडेट किया जाता है, और इस तरीके से ये बहुत ही अनफॉर्चुनेट है कि इसके कुछ निगेटिव थिंग्स देखने को मिलते हैं। पहला है पॉलिसी पैरालिसिस। पॉलिसी पैरालिसिस में क्या होता है कि जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होती है या गवर्नमेंट के कभी गिरने से, बनने से या दूसरे के साथ कोलिशन बनाने से, इस तरीके से जो चीज़ें चलती रहती हैं, तो पॉलिसी जो गवर्नेंस डेफिसिट क्रिएट होता है, राइट। लोगों का ध्यान तो है कि ये जो पावर शेयरिंग मैकेनिज्म्स है, जो एग्रीमेंट है, हमारी उसमें कितनी से है, राइट, या हमारी गवर्नमेंट बनी रहे, कोलिशन बनी रहे, लोगों का ध्यान तो इस चीज़ पे है। तो कहीं ना कहीं इसका इम्पैक्ट पॉलिसीज़ में पड़ता है, गवर्नेंस में पड़ता है। Then decline of parliament, decline of post of speaker and decline of dignity of speakers. तो जब आप देखोगे कि कोलिशन में जैसे for example party A ruling party है, किसके साथ, पॉलिटिकल पार्टी बी के साथ कोलिशन बनाकर, अपोजिशन में आ गई पॉलिटिकल सी, ओके। तो पॉलिटिकल ए और बी में ए ज़्यादा जो स्ट्रांग पोजीशन में है क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स ए के पास ज़्यादा हैं। ए और बी ने मिलकर गवर्नमेंट बनाई, राइट। तो आप देखोगे कि कई बार है जब पॉलिटिकल बी इस पार्टनरशिप से सेटिस्फाइड नहीं है या जो पॉलिटिकल पार्टी बी है इसके इंटरेस्ट को इन्होंने उतना एक्नॉलेज नहीं किया, तो ये पार्टनरशिप को ब्रेक करके सी के पास जाने का थ्रेट देंगे कि भाई हम तो सी के साथ जाके कोलिशन बना लेंगे और हम गवर्नमेंट इस्टेब्लिश कर लेंगे। तो अब जो पार्टी ए है ये रूलिंग पार्टी है, तो जो पोस्ट, जो स्पीकर का पोस्ट, जो पोस्ट है वो भी पॉलिटिकल ए के पर्सन के पास है, तो कहीं ना कहीं आप देखोगे कि फेवर देंगे इनको, राइट। इस तरीके से पार्लियामेंट में डिबेट भी इन्हीं सब चीज़ों से इंडल्ज रहती है। तो आप देखोगे कि कहीं ना कहीं जो पार्लियामेंट की अथॉरिटी है, चाहे वो पोस्ट ऑफ स्पीकर हो, कहीं ना कहीं डिक्लाइन होती है।
देन जुडिशियल एक्टिविज्म, जब इसको लेजिस्लेचर एंड Executive लेवल पे नहीं रिजोल्व किया जा सकता तब क्या होता है, जुडिशरी का इंटरफेरेंस होता है। आप देखोगे कि फिर पार्टी ए है वो कोर्ट के पास चली जाएगी। आपने महाराष्ट्र के केस में देखा होगा, ये और भी बहुत सारे केस देखे होंगे जिसमें जुडिशरी को इंटरफेयर करना पड़ता है जब मेजॉरिटी प्रूव करने की ज़रूरत होती है। और ये इशू और कॉम्प्लेक्स हो जाता है जब for example party A other multiple parties के साथ मिलकर कोलिशन बना रही है। अभी तो इसमें सिर्फ बी है, मान लीजिए इसमें डी ई एफ कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ आ जाएं तो ये जो इशू है और कॉम्प्लेक्स हो जाता है। तो जुडिशियल इंटरवेंशन को कहीं ना कहीं के स्कोप को ये लोग बढ़ाते हैं। जबकि हम सेपरेशन ऑफ मैकेनिज्म में क्या पढ़ते हैं कि three organs of the government है, उनके बीच में सेपरेशन ऑफ पावर रहेगा with proper check and balance. Okay, then presidential activism, in case में, ऐसे केसेस में आपको देखने को मिलेगा कभी ना कभी कि प्रेसिडेंट रूल लगा दिया जाता है कि जब भाई वहाँ पे गवर्नमेंट ही नहीं बन पा रही है, इनस्टेबिलिटी क्रिएट हो रही है, तो एडमिनिस्ट्रेशन को तो रन करना है ना। तो आप देखोगे कि फॉर एग्जांपल सेंटर में अगर पार्टी ए का जो जो पार्टी ए पावरफुल है और सेंटर में भी इसी की पार्टी है, तो क्या होगा, स्टेट्स में आपको देखने को मिलेगा प्रेसिडेंट रूल लगा देंगे ये। ओके, तो प्रेसिडेंशियल एक्टिविज्म को स्कोप मिल जाता है। Then frequent elections, for example partnership नहीं बन पाती है बी और सी की भी और ए और बी की टूट ही गई जो पार्टनरशिप है, तो अब ऐसे में क्या होगा, अब मेजॉरिटी में कोई भी पार्टी नहीं है, ना ए है ना बी है ना सी है, ना ही इनके बीच में कॉलिशन बन पा रहा है, राइट। तो फिर ये फिर से इलेक्शन कराने होंगे, फिर से अगर मेजॉरिटी भी नहीं प्रूव कर पाए तो फिर से इलेक्शन कराएंगे, फिर से गवर्नमेंट बनेगी। फिर हॉर्स ट्रेडिंग, अब जब अगर फॉर एग्जांपल पार्टी बी ने ब्रेक करने का फैसला लिया तो इसके जो एमपीज़ होंगे, एमएलए होंगे, उनको खरीदने की कोशिश कौन करेगा, पार्टी ए, ताकि ये अपनी मेजॉरिटी को मेंटेन रखे। आपने बहुत सारे न्यूज़ की हेडलाइंस देखी हो गई कि जैसे महाराष्ट्र में जो पॉलिटिकल क्राइसिस अभी रिसेंट में हुई थी कि किस तरीके से उनके एम जो एकनाथ शिंदे और जो उन उनके कंसर्न जो एमपीज़ थे, जो सहयोगी, उनको एक होटल में रखा गया। या ऐसे और भी केसेस देखोगे कि किस तरीके से एमपीज़ को ख़रीदा जाता है। तो ये हॉर्स ट्रेडिंग चलती है ना, सी वाला चाहेगा कि मैं भी अपने में मिला लूँ, बी चाहेगा मैं अपने में मिला लूँ, तो इस तरीके का चीज़ें चलती रहती हैं। जब इस तरीके की चीज़ें चलती हैं तो रोल ऑफ मनी एंड जो मैस्कुलर पावर है उसको बढ़ावा मिलता है, क्योंकि अगर आपके पास पैसे हैं और पावर है तो पैसे और पावर के दम पे आप लोगों को ख़रीद सकते हो, अपने फेवर में ला सकते हो। ओके, देन जो डिफेक्शन होता है, एक पार्टी से छोड़ना, दूसरे पार्टी में जाना, रिज़ाइन देना, ये सब चीज़ें चलती रहती हैं। कहीं ना कहीं आप देखोगे एथनिक मोबिलाइजेशन भी होता है। फॉर एग्जांपल साउथ साउथ की पॉलिटि जो एमपीज़ हैं या पार्टीज़ हैं वो मिलकर आ जाएं सेंट्रल लेवल पे। देन आप इसमें से सबसे बड़ा इशू या कंसर्न क्या होता है कि जो इंस्टीट्यूशन ऑफ पीएम है वो वीक होता है।
स्टेट लेवल पे जो इंस्टीट्यूशन ऑफ सीएम है वो वीक होता है। Overall you can say that कि जो लीडरशिप होती है, चाहे वो नेशनल लेवल पे हो चाहे स्टेट लेवल पे हो, वो वीक होती है due to all these things, right. कि इनस्टेबिलिटी है तो बट ऑब्वियस है कि उसका प्रभाव लीडरशिप पर भी बढ़ेगा। आप बोल्ड एंड स्ट्रॉन्ग डिसीजंस नहीं ले सकते क्योंकि आप जो टर्म्स एंड कंडीशन है उस एग्रीमेंट की, उस उस कोलिशन की, उससे बंधे हुए हैं। और जो आपके पार्टनर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनका इन्फ्लुएंस, उनका इंटरफेरेंस रहता है, राइट। फिर इंक्रीज इन करप्शन, जो ये सब चीज़ें होती हैं तो स्वाभाविक सी बात है करप्शंस बढ़ेगा। अब जब मान लीजिए पॉलिटिकल पार्टी ए ने ख़रीदा है कुछ एमपीज़ को, तो वो पैसे कहाँ से रिकवर करेंगे? पॉलिटिकल सिस्टम से, फिर करप्शन होगा। तो ये सब चीज़ें बढ़ावा मिलती हैं, इंटरकनेक्टेड है, नेक्सस होता है सबके बीच में, राइट। तो आई होप सो कि आपको जो ये consequences हैं, निगेटिव consequences हैं coalition of politics in India, इसके आपको यहाँ पर काफ़ी सारे पॉइंट्स मिल गए होंगे। पॉजिटिव consequences की बात करें तो आप सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये लिख सकते हो कि जो रीजनल पार्टीज़ हैं उनको काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज मिला है इस चीज़ का। रीजनल पार्टीज़ को भी रिप्रेजेंटेशन मिला है सेंट्रल लेवल पर, और इस तरीके से जो डाइवर्स कल्चर है उसको मेंटेन कर पा रहे हैं, जो डाइवर्स इंटरेस्ट है उनको एकोमोडेट कर पा रहे हैं हम इसमें। सो बेटर रिप्रेजेंटेशन हो रहा है कोलिशन कल्चर के होने की वजह से। और क्योंकि जो डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ वो डिफरेंट सोशियो इकोनॉमिक बैकग्राउंड से आ रही हैं और मिलकर कोलिशन बना रही हैं, तो वेरियस इंटरेस्ट को भी वो अपने साथ ला रहे हैं और एकोमोडेट कर रहे हैं। फिर different kind of public opinion एक साथ आ रहे हैं, कंसेंसस बेस्ड जो पॉलिटिक्स है वो चल रही है कि कई सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ उस पार्टनरशिप के हिस्सा हैं तो उनके बीच में कंसेंसस चलता है। तो डेस्पोटिज्म रूल है या जो टायरनी रूल है उसको प्रिवेंट कर सकते हैं हम, ओके। तो ये कुछ इसके बेनिफिट्स भी हैं। देन नेक्स्ट है कि क्या ये डिज़ायरेबल है, कोलिशन क्या इंडिया में डिज़ायरेबल है? तो सबसे पहली बात तो यही है कि क्या अगर ऐसे चीज़ें होता है तो क्या आप उसे रोक सकते हैं? नहीं ना। तो कोलिशन क्या है, basically it is not avoidable, right. और स्पेशली इन इंडिया में जहाँ पे ह्यूज डाइवर्सिटी है, मल्टीपल रीजनल पार्टी है, मल्टीपल पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम है, तो ऐसे में आप देखोगे कि कोलिशन को हम अवॉइड नहीं कर सकते ना। तो बेटर ये है कि हम ये ये डिस्कस करें कि इस कोलिशन जो कल्चर है इसको हेल्दी कैसे बनाया जाए, इस कोलिशन को हम कैसे वर्क में लाएं, ना कि ये सोचें कि ये डिज़ायरेबल है या नहीं डिज़ायरेबल है, because you can not avoid, right. तो एक्सपर्ट ये कहते हैं कि कोलिशन जो है वो अपने आप में बुरा नहीं है, ओके। डेमोक्रेसी में तो कोलिशन तो ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव बनाता है डेमोक्रेसी को, क्योंकि वेरियस इंटरेस्ट को एकोमोडेट करता है। बट जब अगर हम नेशनल इंटरेस्ट की बजाय रीजनल इंटरेस्ट को सुपीरियॉरिटी देने लग जाएं या सेल्फ इंटरेस्ट, नैरो इंटरेस्ट को ज़्यादा एक्नॉलेज करने लग जाएं, तो फिर ये अनहेल्दी हो जाता है।
और ये बैड कोलिशन में बदल जाता है। तो ज़रूरी ये है कि हेल्दी कोलिशन कल्चर को डेवलप किया जाए। हेल्दी कोलिशन कि हाँ, जो गवा अपने सेल्फ इंटरेस्ट को, रीजनल इंटरेस्ट को साइड पे रख के हमें नेशनल इंटरेस्ट को सुपीरियॉरिटी देना चाहिए। फिर कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस, कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड का यूज़ करके हमें वो जो डेमोक्रेटिक इन्वायरमेंट है वो वो बनाए रखना होगा। ओके, सो जो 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 मैकेनिज़म्स हैं, जो जो जैसे कि फॉर एग्जांपल गवर्नेंस की मैकेनिज़्म हो गई, या जो करप्शन एंड ऑल को चेक करना, या पावर एंड जो मनी का इन्फ्लुएंस ग्रो हो रहा है उसे स्टॉप करना, इन सबको स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। हमें रिड्यूस करना होगा influence of money and masculine power. Okay, then there is a need to introduce ethics in politics. तो पॉलिटिक्स में एथिकल वैल्यूज़ को इंट्रोड्यूस करना बहुत ज़रूरी हो गया है। तो ये कुछ है जिस तरीके से आप इंडियन कोलिशन को कंक्लूड कर सकते हैं वे जब हम इसके consequences को डिस्कस कर रहे हो या यूनिक फीचर्स को डिस्कस कर रहे हो तो। सो होप सो कि आपको अभी इनफ पॉइंट्स मिल गए होंगे इंडियन coalition politics से रिलेटेड, और आपको कंक्लूज़न में क्या लिखना है ये सारी चीज़ें जो रिकमेंडेशन है वो भी यहाँ पर मिल गई। So thanks for watching, see you in the next video, bye bye, take care.